So very good morning to everyone. आइए चर्चा करते हैं। पहले body prison पर चर्चा करेंगे, जो शरीर रूपी जेल पे चर्चा करेंगे, फिर इस अर्थ रूपी जेल पे चर्चा करेंगे। देखिए, ये आपको ऐसा लगता है जैसे मान लीजिए <clears throat> ये शरीर, पहले चलिए शरीर पे चर्चा कर लेते हैं। शरीर आप जानते हैं ये कई प्रकार का होता है, सूक्ष्म कारण शरीर, और उस कारण सूक्ष्म और कारण और उसके अंदर शरीर के अंदर काफ़ी पांच शरीरों के अंदर कहीं आत्मा बैठा हुआ है। ये शरीर आप जानते हैं ये एक जेल है। मैं आपको सीधे कहता हूँ, आप इसे सजते संवारते हैं, मुझे बड़ा दुख होता है, लेकिन मैं क्या कहूँ आपसे, मैं आपको समझाऊंगा तो आप समझ नहीं पाएंगे, लेकिन ये वास्तव में एक जेल है। तुम अपनी जेल से प्यार करते हो, तुम कहते हो मैं कितना सुंदर दिख रहा हूँ, ऐसे करके बाल बनाओगे, तेल लगाओगे, नहलाओगे, तुम अपने जेल को संवारते हो। तुमने कभी किसी कैदी को जेल में देखा है जेल को साफ़ करते हुए? नहीं, लेकिन तुम अपनी जेल को रोज़ साफ़ करते हो। बड़ी अजीब सी बात है। तुम्हें मालूम है जिस इस बॉडी ने तुम्हारे साथ क्या धोखा किया है? कि बॉडी सारी समस्या की जड़ है। इसने इसमें तुम्हारे अंदर एक लिमिटेड कॉन्शियसनेस को जनरेट किया है जो तुम्हें इनफाइनाइट कॉन्शियसनेस से अलग रखती है, और यही सबसे बड़ी जेल है। मैं तुमसे सच कहता हूँ, ये एक बहुत बड़ा जेल है। तुम कल्पना भी नहीं कर सकते ये किसने तुम्हारे साथ इस शरीर ने कितना बड़ा धोखा किया है। अगर तुम इसका सही इस्तेमाल नहीं कर पाए तो ये तुम्हारे लिए एक बोझ है। ये माइंड को कैद में रखती है जो एक लिमिटेड कॉन्शियसनेस है, और ये जिसे जीव कहते हैं, और ये तुम्हें उस इनफाइनाइट कॉन्शियसनेस से दूर रखती है जो आनंद, जो तुम्हारा स्वरूप है। इतना बड़ा धोखा करती है शरीर तुम्हारे साथ, और तुम इसे मेकअप करते रहते हो। सोचो सोचो सोचो, एक करोड़ बार सोचो। अगली बार इसे संवारने से पहले सोच लेना कि यही तुम्हारी सबसे बड़ी दोस्त भी है वैसे, लेकिन दुश्मन भी यही है। ठीक है, आओ अब चर्चा करते हैं पृथ्वी रूपी जेल पर। मुझे ऐसा लगता है जैसे ये पृथ्वी तो एक बड़ी खूबसूरत जेल बनाई गई है। बनाने वाले क्रिएटर का कहना ही क्या, मैं उसे जितनी बार भी देखूं कम है, या मैं उसे जितनी बार भी प्यार करूं कम है। मैं तुम्हें सच कहता हूं, अगर वो मुझे मिल जाए तुम्हें मैं बता नहीं सकता। बस तुम मेरी भावनाएं मेरे अंदर ही रहने दो, मैं उसे कितना प्यार करूंगा ये तुम समझ नहीं सकते हो। मैं सच कह रहा हूँ, ये एक खूबसूरत जेल है, ज़रा ध्यान से समझना। तुम आते हो, तुम्हें मालूम नहीं तुम कहाँ पैदा हो गए, क्या हो गया तुम्हारे साथ, और तुम इस जेल को देखते हो, उसने तुम्हारे साथ छल किया, तुम्हें बढ़िया टीनेज या जवानी दी। उसने जवानी तो दी लेकिन बुढ़ापा का दुख तुम्हें उस समय नहीं बताया, तुम्हें अंधेरे में रखा गया। तुम्हें जन्म तो दिया लेकिन तुम्हें मृत्यु के बारे में नहीं बताया, तुम्हें अंधेरे में रखा गया, तुम्हें बार बार वो अंधेरे में रखता है। ये सिर्फ आधा हिस्सा दिखाते हैं, अच्छा अच्छा तुमको दिखाया जाता है और जो इसका बुरा हिस्सा है वो छिपा देते हैं। इस प्रकार से ये तुम्हें इस जेल में कैद करते हैं जिसका नाम है पृथ्वी, या कोई भी लोक हो सकता है।
तुम यहाँ की चीज़ों को देखते हो, तुम सुंदर सुंदर पेड़ को देखते हो, तुम सुंदर सुंदर नदियों को देखते हो, तुम सोचते हो ये बड़ा सुंदर है। यहाँ के खेल खिलौने और पता नहीं क्या क्या तुम्हें रिझाते रहते हैं। फिर ये तुम्हें लड़की के पीछे लगा देता है। तुम्हें यही नहीं पता चलता, तुम अपने आप ही लड़की के पीछे जाने लगते हो। तुम्हें मालूम ही नहीं ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि तुम जेल में हो, तुम एक कैदी हो, कैदी को अपने हिसाब से चलाया जाता है। तुम चले जा रहे हो, लोग चले जा रहे हैं, पता नहीं कहाँ चले जा रहे हैं। एक सुंदरी है, दस तो सुंदर पीछे उसके लगे पड़े हैं। क्या जेल बनाई गई है। इस जेल की कल्पना करना मुश्किल है। यहाँ बहुत बढ़िया है, यहाँ तरह तरह के पकवान हैं, खाद्यान्न है, जिनको तुम खाते हो, तुम सोचते हो बड़ा मज़ा आ रहा है, लेकिन जैसे ही थोड़े समय ज़्यादा खाते हो उसको, उसके बाद तुम बीमार हो जाते हो उन्हें खा करके। कमाल की जेल है ये। ये जेल ऐसी है कि तुम्हें लगेगा कि तुम स्वतंत्र हो, लेकिन ऐसा नहीं है, तुम हर जगह जेल में हो। एक तो तुम्हें इस जेल में वैसे ही बंद कर दिया गया क्योंकि तुम सिर्फ ज़मीन पर चल सकते हो, ना तो तुम हवा में उड़ सकते हो, ना तो तुम पानी में चल सकते हो, ना पानी में जा सकते हो अंदर, क्योंकि तुम्हें ऑक्सीजन चाहिए। अब तुम क्या बताएँ, मनुष्य ने थोड़ी बहुत चीज़ें बना रखी हैं, लेकिन वो किसी काम की नहीं। सिलेंडर की गैस ख़त्म हो गई तो तुम भी ख़त्म हो जाओगे पानी के अंदर। इसलिए इस खूबसूरत जेल में हमेशा बच के रहना चाहिए। <clears throat> ये एक ऐसी जेल है जहाँ पे तुम्हें तरह तरह के प्रलोभन दिए जाते हैं। तुम्हें बताया जाता है यहाँ पर कि धन सबसे बड़ी शक्ति है। यहाँ धन शक्ति, धन शक्ति का प्रभाव तुमने देख लिया, कोरोना ने दिखा दिया प्रकृति ने कि धन शक्ति कितनी बड़ी शक्ति है यहाँ की। लेकिन तुम्हें ऐसा बताया जाएगा कि धन यहाँ बहुत बड़ी शक्ति है और धन से यहाँ सब कुछ होता है। तो तुम बचपन से ही सोचते सोचते तुम सोचते हो धन है। यहाँ तुम्हें ऐसा नहीं बांधा गया कि तुम्हारे ऊपर कोई हथकड़ी लगा दी गई हो या चेन्स लगा दी गई हो, लेकिन तुम हर समय एक जेल में रहते हो। एक तो तुम अपने दिमाग की गुलामी करते करते पैसे ही पक गए हो, वैसे ही पक जाते हो। दूसरा फिर ये तुम्हें इस जेल में बांध देते हैं, जैसे कभी किसी जे किसी चीज़ में बांध देंगे, कभी किसी चीज़ में बांध देंगे, तो कुल मिला जुला करके ये संसार एक जेल है। ये एक मीठा जेल है जिसमें तुम्हें प्यार से चीज़ खिलाई जाएगी। लो रसगुल्ला खाओ और बाद में तुम्हें डायबिटीज़ हो जाएगी। समझ में आया? ये इसी तरीके का है, यहाँ का सब कुछ ऐसा ही है। ये लो शादी का लड्डू खा लो और उसके बाद तुम बीवियों से लड़ते रहो ज़िंदगी भर और बच्चे पालते रहो और फिर मर जाओ इसके बाद। यही तुम्हारा जीवन है। कमाल का जेल है ये। और ये भी नहीं बताया जाएगा कि मरने के बाद तुम कहाँ जाओगे या मरने से पहले तुम कहाँ जाओगे। बड़ा अजीब सा ट्रांजिशन फेस है इस जेल में। यहाँ का जेल अलग, यहाँ पे कुछ अलग किस्म का, जैसे यहाँ तुम्हें <clears throat> खाना खाना ही है तीन टाइम, तुम्हें भूख लगेगी ही। सिस्टम में बिल्कुल परफेक्ट जेल बनाया गया है। खाना खाओ तीन बार, टट्टी करो एक बार, ये करो, पानी पियो दस बार, ये करो इतने बार। क्या तुम्हें नहीं लगता ये सब एक गुलामी है? ये एक जेल है। मैं तुमसे सच कहता हूँ, और तुम इस जेल को तोड़ दो।
इस जेल को कैसे तोड़ोगे ये तो तुम्हें मालूम ही नहीं है। तुमने वर्ल्ड के सबसे बड़े बड़े prison एस्केप देखे हैं, शायद अल्केट्राज वाला मैंने वीडियो डाला है। हाँ, अल्केट्राज prison एस्केप तुम देख सकते हो। तो तुम समझो इस बारे में, मैं जो तुम्हें समझाना चाह रहा हूँ, मैं तुम्हें समझाना चाह रहा हूँ, पता नहीं मैं तुम्हें क्यों समझाना चाह रहा हूँ, ये भी एक सवाल है, लेकिन मैं फिर भी तुम्हें समझाना चाह रहा हूँ। पता नहीं मैं तुम्हें समझा रहा हूँ कि मैं अपने आप से ही समझा, अपने आप ही को समझा रहा हूँ, मुझे मालूम नहीं। ये एक ऐसा जेल है, ठीक है, जिसमें तुम्हें मीठापन दिखाया जाएगा, तुम्हें अपना तो दिखाया जाएगा, ये तुम्हारे हैं। लोग आएंगे, अरे तुम्हारी बीवी तुमसे प्यार कर रही है, तुम्हारी मम्मी तुमसे प्यार कर रही है। कोई भी तुम्हारा नहीं है, सब बेवकूफ़ बना रहे हैं। ये सब एक जेल की बॉन्डिंग है, ये एक बॉन्ड्स हैं वो तुम्हारे साथ बना रहे हैं, तुम्हारे रिलेटिव्स, मैं तुम्हारा चाचा हूँ, मैं तुम्हारा मामा हूँ, इन बॉन्डिंग से तुम जेल में कैद हो गए हो। अपने आप को तोड़ दो सारे बॉन्ड और बाहर निकालो, जेम्स बॉन्ड बन जाओ, ज़ीरो ज़ीरो सेवन, समझे? तो तुम अब समझ गए हो कि तुम एक कैदी हो और तुम्हें निकलना है। तो धीरे धीरे तुम समझ गए हो, और ये सच भी यही है, मैं तुमसे कहता हूँ। इन बंधनों ने तुम्हें ऐसे बांध दिया है, ये इनविजिबल चेन्स हैं। किसी ने ऐसा कहा है, man is born free but everywhere he is in chains. याद नहीं आ रहा किसने कहा है, लेकिन जिसने भी कहा है बिल्कुल सही कहा है। तो ये पृथ्वी तुम्हें जितने तरीके से भी बांधती है, उन सब पे विचार करो। काम, क्रोध, लोभ, मोह, दिमाग, ये बंधन, बसेदारी, ये इन सब बंधनों से जकड़े हुए लालच, धन, यहाँ की चीज़ें, यहाँ पे जो भी तुम्हें पोजीशन चाहिए, तुम्हारी इच्छाएं, इतने सारे जेल में बंधे हुए, और फिर तुम कहते हो कि तुम मुक्त हो, तो मुझे समझ में नहीं आता तुम किस किस्म के मुक्त हो। तुम बिल्कुल भी मुक्त नहीं हो, तुम एक जेल में हो। अब तुम्हें वीर होने, होना है और इस जेल को तोड़ना है, ठीक है? तो तुम अपनी बॉडी की जेल और इस अर्थली जेल को तोड़ करके इस इल्यूजन को समाप्त कर दो और मुक्त हो जाओ और अपने स्वभाव को प्राप्त हो। मैं ऐसा तुमसे कहूँगा, ठीक है? चलो, thank you.